ऐसा कहा गया है कि अड़चने हर किसी की राहों में आती है, ये चेक करने के लिए कि वाकई में सामने वाला दृढ़ संकल्पी है या नहीं, वाकई में सामने वाला अपनी सक्सेस के लिए कुछ भी करने को तैयार है या नहीं। शिव खेरा की एक किताब में मैंने पढ़ा था कि दो तरह के सैनिक होते हैं। पहला कहता है कि आजादी पाने के लिए मुझे जो कुछ भी आ, आ, मुझसे बन पड़ा मैं करूँगा। दूसरा सैनिक होता है, वो कहता है आजादी पाने के लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े मैं करूँगा, जो कुछ भी कुछ भी करना पड़े मैं करूँगा। दूसरा पहला वाला होता है जो कहता है जो कुछ भी मुझसे हो सका मैं करूँगा। अब आप बताइए सच्चा देशभक्त कौन है, सच्चा सैनिक कौन है? सच्चा सैनिक वो है जो कुछ भी करके करने के लिए तैयार है अपनी आजादी के लिए। बहुत सारे लोग इस बिजनेस में आते हैं, कहते हैं कि जब तक सुविधाजनक रहा तब तक मैं इस बिजनेस को करूँगा, जब तक कोई ना ना कह दे मैं बिजनेस को करूँगा, जब तक मुझे असुविधा ना हो तब तक इस बिजनेस को करूँगा। भाई असुविधा तो हर चीज में आती है। ऋषि मुनि तपस्या करते थे तो अप्सरा नाचती थी, शरीर पे सांप लौटते थे, बाढ़ आ जाती थी, लेकिन भगवान आके तथास्तु तभी बोलते थे जब वो उन उन अड़चनों से अडिग रहते थे, उस अड़चनों को आ, सामना करते थे और अपनी तपस्या को भंग नहीं करते थे। तभी उनको ऊपर वाला आके आशीर्वाद देता था कि जो भी मांगना है मांगो, हम तुम्हारी तपस्या से खुश हैं। अड़चने आती हैं, अब बिना अड़चनों के लाइफ ही नहीं। आप देखिए कि फुटबॉल के गेम में भी अगर दो, मतलब दो टीमें आपस में लड़ाई ना करें, दो टीमें अगर आपस में प्रतिस्पर्धा ना करें, कंपटीशन ना करें, तो जीतने में मजा कहाँ आएगा? आप बताइए, हॉकी में कहाँ जीतने में मजा आएगा? जब मुकाबला ही ना हो तो मजा कैसे आएगा? तो आपको भी दिक्कतें तो आएँगी, असुविधा तो होगी, कोई अड़चने तो आएँगी, लेकिन आपका जितना मजबूत संकल्प रहेगा, आपका डिसीजन जितना मजबूत रहेगा, ये आपके डिसीजन के स्ट्रेंथ को देखने के लिए रुकावटें आती है और वो देखने की चेष्टा करती है कि वाकई में ये अपने सक्सेस को पाना चाहता है या नहीं। आप देखिए, जितने भी जितने भी सपने हैं आपके, जितने भी ड्रीम्स हैं आपके, जो जिसकी वजह से आपने इस बिजनेस में ज्वाइन किया है, वो आपसे लगातार चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर ये कहते हैं कि ए मालिक, तेरी इतनी हिम्मत नहीं कि तू मुझे गले लगा ले। हर वो सपना आपको चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर कहता है कि ए मालिक, तेरी इतनी हिम्मत नहीं कि तू मुझे गले लगा ले। हर सपना आपसे के साथ चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है। आपका सपना, आपके बच्चों का भविष्य, आपकी हॉबी, आपका वर्ल्ड टूर, आपका आपकी समृद्धि आपको कह रही है कि तू मुझे पा नहीं सकता, तू मुझे पा नहीं सकता, तुझ में हिम्मत ही नहीं है।
लेकिन आपका जो दृढ़ संकल्प है उसके पास दो चॉइस है। वो या तो उसकी बात मान जाए, हाँ यार मुझमें वो बात नहीं है, हाँ यार इतनी असुविधा तो मैं झेल नहीं पाऊँगा, हाँ हाँ, इतनी इतनी दिक्कत तो मैं नहीं झेल पाऊँगा, या फिर आपका दृढ़ संकल्प कहे कि अरे तू रुक, मैं तुझे बताता हूँ मैं किस। आप देखिए कि 22 साल में दशरथ राम मांझी ने पहाड़ तोड़ दिया, तो आपको तो कोई पहाड़ भी नहीं तोड़ना है। आपका संकल्प मजबूत, जिस कारण से आपने इस बिजनेस को ज्वाइन किया उस कारण को नहीं भूलना है, आपको लगातार लगे रहना है और उस कारण को याद रखना है जिस कारण की वजह से आपने ज्वाइन किया। आप देखिए, रस्सी पे जो लड़की चलती है ना, आपने देखा होगा, कहीं मेले में देखा होगा या कहीं सर्कस में देखा होगा कि एक लड़की हाथ में स्टिक लेके, एक लंबी सी डंडी लेके वो रस्सी पे चलती है। आपने कभी भी देखा होगा रस्सी पे चलने वाला कोई भी व्यक्ति वो नीचे नहीं देख के चलता, वो सामने देख के चलता है। जब वो सामने देखेगा तो वो चल पाएगा, नीचे देखेगा तो गिर जाएगा। तो आपका जो, आपकी जो निगाहें हैं वो आपके ड्रीम्स की तरफ रहनी चाहिए, आपके गोल्स की तरफ रहनी चाहिए, अपने लक्ष्य की तरफ रहनी चाहिए। अगर आप भी मुसीबतें देखेंगे, आप भी परेशानियाँ देखेंगे तो नीचे गिर जाएँगे। तो परेशानियाँ और दिक्कतें और और मुसीबतें आपको देखकर चलेंगे तो आप डेस्टिनेशन तक कभी नहीं पहुँच पाएँगे। अगर आपको डेस्टिनेशन तक पहुँचना है, आपको अगर अपनी मंजिल तक पहुँचना है, तो आप नीचे देख करके रस्सी पे नहीं चल सकते, आपको सीधा देखकर चलने की जरूरत है। तो आपको दृढ़ संकल्प लेने की जरूरत है और हमेशा अपने लक्ष्य पे निगाहें टिकाए रखने की जरूरत है। आपको अगर ऑर्डिनरी रहना है तो कोई बात नहीं, आप तो जो कर रहे हैं वो कर ही सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना है तो अपने ऑर्डिनरी के आगे थोड़ा एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, आपको एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा, आपको एक्स्ट्रा कमिटमेंट देना पड़ेगा, आपको एक्स्ट्रा हार्ड वर्क करना पड़ेगा, आपको एक्स्ट्रा सीखना पड़ेगा, आपको एक्स्ट्रा ऊर्जा देनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा एक्साइटेड रहना पड़ेगा। आपको अपने ऑर्डिनरी के आगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लगाना होगा। हर वो व्यक्ति जो ऑर्डिनरी से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बना है, उसने ऑर्डिनरी मेहनत नहीं की है, उसने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेहनत की है, उसने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी समय दिया है, उसने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लर्निंग की है, उसने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उत्साह दिखाया है, उसने extra ordinary determination and decision दिखाया है। आपको भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना है तो आपको भी अपने ऑर्डिनरी एफर्ट के आगे एक्स्ट्रा लगाना पड़ेगा, आपको भी एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा, आपको भी एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी, आपको भी एक्स्ट्रा डिसीजन लेना पड़ेगा, तब जाके आपको आ, सफलता मिल सकेगी किसी भी लाइन में। अभी आप देखिए, <clears throat> आप इस बिजनेस को करेंगे या नहीं करेंगे ये कौन डिसाइड करेगा? आप डिसाइड करेंगे। लेकिन जब हम आ, अपनी मुसीबतों के सामने आ, जो है वो अपने हथियार डाल देते हैं, जब हम अपनी कठिनाइयों के सामने या जब कोई भी असुविधा हमें होती है, सरकमस्टांसेस होते हैं, उसके सामने जब हम सफेद झंडा दिखा देते हैं, जब हम हथियार डाल देते हैं, जब हम आत्मसमर्पण कर देते हैं, तो हम क्या करते हैं? हम उन उन परेशानियों को जीतने दे रहे हैं, हमारे भावी भविष्य को जीतने नहीं दे रहे। हमारा भावी भविष्य हार गया, अगर हम उन परेशानियों के सामने घुटने टेक देंगे तो हमारा भावी भविष्य, हमारे बच्चों का अच्छा फ्यूचर, हमारे बुढ़ापे की सिक्योरिटी, हमारे वर्ल्ड वाइड घूमने का मौका, उसने घुटने टेक दिए किसके सामने? परेशानियों के सामने, मुसीबतों के सामने। अब आप मुझे बताइए, इस बिजनेस को अगर आप बिल्ड नहीं भी करेंगे तो क्या कोई गारंटी है कि आपके लाइफ में मुसीबतें नहीं आएँगी, कठिनाइयाँ नहीं आएँगी, परेशानियाँ नहीं आएँगी? कोई गारंटी है क्या? कोई गारंटी नहीं है। तो अगर इस बिजनेस को करने में कठिनाइयाँ आ रही है तो उसके साथ पलायन क्यों कर रहे हैं, भाग क्यों खड़े हो रहे हैं लोग? मैं नहीं समझ पाता। क्योंकि जो जिंदगी वो जी रहे हैं, जो काम वो कर रहे हैं, अड़चन तो उसमें भी आ रही है, मुसीबतें तो उसमें भी आ रही है, परेशानियाँ तो उसमें भी आ रही है। वहाँ तो घुटने नहीं टेकते, यहाँ क्यों घुटने टेकते हैं? क्योंकि सपना मर जाता है लोगों का। आपको लगता है कि यार सपना चला गया मेरा, कोई बात नहीं, सपना है फिर देख लेंगे, क्या दिक्कत है। आप देखिए कि आप, आपके लाइफ का जो पर्पस है वो हार जाता है। तो आप करेंगे या नहीं करेंगे निश्चय आप करेंगे। आपकी परेशानियाँ, आपके सरकमस्टांसेस, आपके हालात नहीं करेंगे कभी तय। आपका निश्चय है, आप डिसाइड करेंगे, हालात नहीं करेंगे।